Hello guys, welcome back to our channel. I am Ankit Parate. दोस्तों आज हम देखेंगे सेप्टिक टैंक के लिए अर्थवर्क, सीमेंट कंक्रीट और brick masonry and inside plaster कैसे निकाला जाता है। ठीक है, इसके पहले हमने स्लैब के लिए और बीम के लिए भी सारे आइटम्स कैसे निकालने हैं उस पर वीडियो बना चुके हैं, वो आपको आई बटन में मिल जाएंगे, उसमें आपको बाकी सब्जेक्ट के भी लेक्चर मिल जाएंगे। और दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का lecture. The inside dimension of a septic tank are, इसमें लेंथ दी हुई है 2.5 मीटर, विड्थ है 1.5 मीटर, डेप्थ है 2.0 मीटर। ठीक है, तो इसमें इनसाइड डायमेंशन है ये सारे। बेस कंक्रीट दिया हुआ है 136 15 सेंटीमीटर थिकनेस है जिसकी, और जिसका जो प्रोजेक्शन है वो चारों तरफ है 10 सेंटीमीटर का। ब्रिक वॉल की थिकनेस दी हुई है 20 सेंटीमीटर की। हमें ये सारी क्वांटिटी निकालनी है। तो इसका एक डायग्राम मैंने यहाँ पर बनाया हुआ है, ओके, जिसमें आप देख सकते हैं ये ग्राउंड लेवल है, ग्राउंड लेवल के नीचे जो इसके डायमेंशन है, इसकी लेंथ जो है इनसाइड लेंथ है वो 2.5 मीटर है, इनसाइड जो डेप्थ है इसकी वो है 2 मीटर, और इसकी जो इनसाइड विड्थ है वो है 1.5 मीटर। ठीक है, और इसके दोनों साइड में ये जो ब्रिक वॉल है इसे आप निगलेक्ट कीजिए। ठीक है, यहाँ पर कुछ नहीं है, यहाँ पर सीधे ये कंक्रीट है जो कि 15 सेंटीमीटर थिक है, ओके, और जिसका प्रोजेक्शन है 10 सेंटीमीटर। ये दोनों साइड में इसकी, चारों साइड में इसकी वॉल होगी, 20 सेंटीमीटर थिक वॉल है जो कि। इसे आप अपनी रफ सीट में बना लीजिए। दोस्तों पहले हम देखेंगे अर्थवर्क इन एक्सकवेशन कैसे निकालें। तो इसके लिए नंबर हो जाएगा 1, और जो लेंथ होगी वो ओवरऑल लेंथ होगी, मतलब कि जो टोटल लेंथ फॉर बेस जो होगी उसी को यहाँ पर हम लोग को रखना है। ठीक है, total length is equal to inside length plus wall thickness भी दोनों साइड की प्लस हो जाएगी और कंक्रीट का प्रोजेक्शन भी। तो इनसाइड लेंथ कितनी है अपने पास 2.5 है, दोनों साइड में वॉल जो है वो है 20 सेंटीमीटर, तो 20 सेंटीमीटर 20 सेंटीमीटर प्लस करेंगे 40 सेंटीमीटर पॉइंट फोर यहाँ पर हमने प्लस कर दिए। प्रोजेक्शन के लिए दोनों साइड के प्रोजेक्शन के लिए हमने यहाँ पर पॉइंट टू प्लस कर दिए। तो इस तरीके से हमारी टोटल लेंथ जो आ गई वो आ गई 3.1 मीटर। ठीक है, अब विड्थ पे आते हैं तो हमें विड्थ इनसाइड विड्थ दी हुई है 1.5 मीटर, तो इसमें भी हम दोनों साइड की वॉल की थिकनेस जोड़ देंगे और दोनों साइड का कंक्रीट प्रोजेक्शन भी जोड़ देंगे। तो इस तरीके से हमारी जो टोटल विड्थ आ गई फॉर एक्सकावेशन वो हो गई 2.1 मीटर। ठीक है, अब जो हाइट है वो इनसाइड हाइट हमें दी हुई है 2 मीटर, लेकिन जो नीचे कंक्रीट बेस है उसको भी हमको प्लस करना पड़ेगा जो कि 15 सेंटीमीटर का। तो इस तरीके से जो टोटल एक्सकावेशन की हाइट हो गई, जो डेप्थ हो गई वो हो गई 2.15 मीटर। ठीक है, तो आपने इनका मल्टीप्लिकेशन कर दिया तो इस तरीके से आपको अर्थवर्क इन एक्सकावेशन मिल गया जो कि आया 14 क्यूबिक मीटर। नेक्स्ट देखते हैं सीमेंट कंक्रीट इन बेस। ठीक है, तो इसके लेंथ एक्सकावेशन के बराबर ही होगी 3.1 मीटर, इसकी विड्थ भी विड्थ के बराबर होगी एक्सकावेशन के लिए जो कि है 2.1 मीटर, और इसकी जो थिकनेस है कंक्रीट की, बेस कंक्रीट की, वो है 15 सेंटीमीटर। ठीक है, इस तरीके से इनका मल्टीप्लिकेशन कर देंगे तो हमें जो बेस कंक्रीट आ गया वो कितना आ गया 0.98 क्यूबिक मीटर।
ब्रिक वर्क देखते हैं। ब्रिक वर्क में हम पहले लॉन्ग वॉल के लिए निकालेंगे, फिर शॉर्ट वॉल के लिए निकालेंगे, ठीक है। तो लॉन्ग वॉल नंबर हो गए इसके टू, ठीक, और लॉन्ग वॉल की लेंथ कैसे निकालेंगे, इनसाइड लेंथ प्लस दोनों साइड की वॉल थिकनेस जोड़ देंगे, तो ये आ जाएगा हमारा पॉइंट फोर। इसको हम ऐसे देख लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है। ये है हमारा कुछ सेक्शन, ये हम पहले लॉन्ग वॉल निकाल रहे हैं, सॉरी ये थोड़ा सा रेक्टेंगल बनाना है इसे। ये हमारे 2.5 दिया हुआ है, ठीक है। इनसाइड डायमेंशन है जो कि इतनी इनसाइड डायमेंशन है ये, ठीक है। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, पहले हम लॉन्ग वॉल निकालने वाले हैं, तो हमें इतना टोटल निकालना है। हम लोग पहले लॉन्ग वॉल कंसिडर कर रहे हैं, ठीक है। तो इसकी लेंथ कितनी हो जाएगी, 2.5 मीटर इनसाइड, और ये वॉल की थिकनेस है ना पॉइंट टू और प्लस पॉइंट टू, तो ये हो गया 2.9 टोटल मिला के, पॉइंट फोर प्लस कर देंगे, ये हो गया हमारा 2.9। और फिर शॉर्ट वॉल की कितनी बचेगी, ये तो हमने निकाल लिया, शॉर्ट वॉल की इतनी बचेगी केवल, जो कि हमें दिया हुआ है, ये इनसाइड डायमेंशन के बराबर होगी, ठीक है। तो शॉर्ट वॉल की लेंथ कितनी हो जाएगी यहाँ पर, विड्थ के बराबर, ठीक है। तो इस तरीके से हमने देख लिया लेंथ इनकी, टोटल लेंथ कितनी आ रही है 2.9 मीटर, और टोटल जो शॉर्ट वॉल की लेंथ है वो 1.5 मीटर इनसाइड डायमेंशन के बराबर होगी। और जो इनकी विड्थ है, वॉल की विड्थ हमें 20 सेंटीमीटर दी हुई है, ठीक है। और हाइट जो है इनसाइड हाइट वो है 2 मीटर। तो इस तरीके से इन, इनका मल्टीप्लिकेशन कर देंगे, हमें जो क्वांटिटी आ गई 2.32 मीटर आ गई शॉर्ट लॉन्ग वॉल के लिए, शॉर्ट वॉल के लिए आ गई हमारे पास 1.2 मीटर। इनका प्लस कर देंगे ये दोनों को, तो हमारे टोटल ब्रिक वर्क निकल जाएगा क्यूबिक मीटर में। अब इनसाइड प्लास्टर देखते हैं, तो पहले तो लॉन्ग वॉल के लिए मतलब लेंथ वाइज निकालेंगे, शॉर्ट वॉल के लिए मतलब शॉर्ट जो विड्थ वाइज निकालेंगे, ठीक है। तो लॉन्ग वॉल सरफेस की टू हो जाएगी, टोटल लेंथ इनसाइड लेंथ ही लेंगे यहाँ पर, जो कि हमें दी हुई है 2.5 मीटर, विड्थ की ज़रूरत नहीं है, हमें हाइट दी हुई है इनसाइड हाइट वो है 2 मीटर, ठीक है। इनका मल्टीप्लिकेशन करेंगे, हमारे पास 10 स्क्वायर मीटर आ गया और इसका प्लास्टर लॉन्ग लॉन्ग वॉल के लिए। शॉर्ट वॉल के लिए देखेंगे तो इसमें जो इनसाइड लेंथ होगी हमारी वो होगी 1.5, ये विड्थ वाइज है, और इसकी हाइट हो जाएगी 2 मीटर जैसे कि लॉन्ग वॉल के लिए था, और नंबर भी इसके 2 रहेंगे सेम। तो इसका जो आ जाएगा वो आ जाएगा 6 स्क्वायर मीटर। ये दोनों को प्लस कर देंगे, टोटल हमारा इनसाइड प्लास्टर आ जाएगा 16 स्क्वायर मीटर। दोस्तों इसे अच्छे से समझने के लिए आपको अपनी रफ शीट में एक डायग्राम बना लेना चाहिए यदि आपको समझने में दिक्कत हो रही है तो। थैंक यू दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए। अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए और कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि कैसा आपको ये वीडियो लगा। Thank you.